मूवी स्टार्ट होती है और हम देख सकते कि एक लड़के का टौलेट में मर्डर हो जाता है राद में फिर पुलिस क्राइम सिन पर पोच थे इस क्राइम के कोर्ट अपॉंटेड लॉय जिनका नाम है प्रोस्ट्रिक्यूटर पार्क ये सुबाँ पर उस क्राइम सिन पर आते हैं पाक पुछते कि विक्टिम कौन था उन्हें बताया जाता है कि एक कॉलेज का सिनियर था जो अपनी गर्फरेंड के साथ यहां आया हुआ था राच साड़े दस बज़े उसका यह मर्डर हुआ है टॉयलेट में मर्डर हुआ है तो पाक वहाँ जाकर देख दे पर वहाँ सब कुछ साफ हो चुका है पुलिस वहाँ राद में ही पोजे थे इस होटिल के ओनर ने उन्हें कहा था कि सुबा उन्हें फिर से होटिल उपन करना है इस वज़े से जल से जल उन्हें सब फोटो जगरा क्राइम सीन की ले ली और सब चीज़े साफ कर ली टॉयलेट यानि मर्डर का क्राइम सीन यह पूरी तरह से साफ हो चुका है यानि कि इसे और एनलाइज भी नहीं कर सकते पाक फिर भी इस पूरी जगा को एनलाईज करते सिंग की नीचे उन्हें बलड पड़ा हुआ दिखता है वो वंडर करते कि टॉयलेट और सिंग इन दोनों में डिस्टंस है तो इतनी दूर तक बलड आया केस है जब डिसकेशन होती है तब हमें हमारे विक्टिम के बारे में पता चलता है विक्टिम का नाम जो जंग फिल था उसकी फैमिली में वो अकेला ही लटका था उसके फादर ड्राइवर थे वो कॉलिज में था तो मेहनत करकर पैसे कमा कर फीज दिता था जिस रात उसका मर्डर हुआ तो अपनी गर्फरेंड के साथ उस होटेल में वो आया हुआ था हमें उस रात का फ्लैश बैक दिखाया जाता है जोंग फिल अपनी गर्फरेंड के साथ हैंग आउट कर रहा था गर्फरेंड घर जा रही थी जॉंग फेल को girlfriend के साथ और भी time spent करना था तो वो भी उसके साथ गाड़ी में चड़ गया ये दोनों फिर hotel में आया कुछ drinks इनों ने लिए hotel में ही जॉंग फेल जब toilet गया तब ही उसका murder हो गया बहुत time हो गया पर फिर भी जॉंग फेल बाहर ही नहीं आया उसकी girlfriend उसका wait कर रहे थी तो देखने के लिए गई और उसे directly जॉंग फेल की body ही मिली हम फिर से present देखते है जॉंग फेल की girlfriend सदमे में है girlfriend जे ज़रा question पूछे जाते है उसे पूछा जाता है कि क्या कोई तुमारा पीछा कर रहा था क्या किसी से तुमारी दुश्मन ही थी girlfriend के बास इन सब question का कोई भी answer नहीं है इसके बाद mildry में एक suspect पकड़ा गया था जिसका नाम था Pearson CVI की investigation में Pearson ने अपने testimony दी कि उसने ही John Phil को मारा है और Pearson को police station में लाया जाता है directly CVI ने जो testimony ली है उसे वज़े से Pearson को punish नहीं किया जा सकता क्योंकि इस case की man inquiry Korean police ही करेगी यह जो Pearson है इसकी mother Korean थी और father American US Army को लगा कि Pearson ही suspect है इसे वज़े से उसमा investigation उनों ने की थी Pearson के बास अब पार्क आते है पाग को बताया जाता है कि Pearson हमेशा से अमेरिका में ही रहा है तो उसे Korean थोड़ी भी नहीं आती जब वो उसे investigation कर रहे थे तो उन्हें बहुत सारे problems आये है investigators को लगता है कि Pearson जोट बोल रहा है क्योंकि उसकी mother Korean थी थोड़ी दर में army से appointed एक lady आती है वो सब police से कहती है कि Pearson एक American citizen है investigation करते हुए कोई भी इसे तगलिफ नहीं होने चाहिए इसे आप handcuffs में भी नहीं रख सकते अगर Pearson चाता है कि investigation चब चल रहे है तो उसकी family भी या हो तो ये भी होना चाहिए इन सब rules को police को follow करना पड़ेगा इसके बाद एक translator बुलाया जाता है सब question answer चलते है पाप पुछते है कि तुम उस रात उस hotel में थे तुमने जॉंग फिल को क्यों मारा क्या तुम उसे जानते थे Pearson कहता है कि मैं उसे नहीं जानता था पाप पुछते है क्या तुम्हारी कोई fight हुई थी क्याता है कि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ मैं सिर्फ टौालेट गया और वहाँ पर उसका murder होते हुए मैंने देखा Pearson कहता है कि जॉंग फिल का murder उसके friend Alex नहीं किया था Alex का पता भी police लगा रहे है पर दो-तीन दिनों से Alex उन्हें कहीं भी नहीं मिल रहा Pearson के कपड़ों में blood था जो उसने गटर में fake दिये थे ये कपड़े police के पास है ये वो Pearson को face से दिखाते गयते है कुछ भी सच होगा वो हम पता कर ही लेंगे इसके बाद next time में हम देखते है कि Alex और उसके फादर ये दोनों पाक के पास आते है एलेक्स पहले गायब था और ये खुद पाक के पास आ चुका है एलेक्स के फादर कहते है कि एलेक्स डर गया था वो सिर्फ देखने में बड़ा दिखता है पर फिर भी वो छोटा ही है फादर को लगता है कि एलेक्स एक मासूम बच्चे की तरह है पाग पिर एलेक्स से question पुलना start करते है पाग एलेक्स से बूछते है कि उसकी age क्या है, वो कहा रहता था तो सब question एलेक्स के फादर ही देते है पाग कहते है कि एलेक्स को answer देने चाहिए यहान वहाँ के question चल रहे है तो एलेक्स कहता है कि जो actual में हुआ था जो main question है या answer करने के लिए मैं ready हूँ Alex फिर बताता है कि उस रात हुआ क्या था हमें उस रात का flashback दिखा जाता है जिसमें Alex Pearson और उसके कुछ friends hangout कर रहे थे उन्होंने कुछ burgers विगरा मंगवा है इन्हें cut करने के लिए कुछ भी नहीं था तो Pearson ने अपने pocket में से एक knife निकाली यही knife है जिससे जॉंग का murder हुआ था यह knife देखकर सब friends surprised होते है एक friend इस knife को देखता है तो उसका finger cut होता है Pearson यहाँ कहता है कि इस knife से मैंने किसी को step किया है अलिक्स बुचता है तो क्या वो मरा था तो Pearson कहता है कि मैंने देखा नहीं बाकी friends को smoke करना था तो यहाँ से वो चले जाते है इसके बाद जॉंग फिल टॉयलेट में गया और Pearson बोला तुम्हें में कुछ दिखाना चाता हो यह देखकर तुम्हें मजा आएगा गलत यह कोई भी बता नहीं सकता एरेक्स और Pearson को एक साथ पिठाया जाता है इनसे पूछा जाता है कि मर्डर तुम दोनों में से किस ने किया है यह दोनों एक दूसरे पर ब्लेम करते हैं नेक सिन में हम देखते हैं कि पाक अपने कलिक के साथ होते है कलिक उन से कहते हैं कि CID की इन्वेस्टिकेशन हुई थी उस इन्वेस्टिकेशन में Pearson ने बता दिया था कि उसने ही जॉंग फिल का मर्डर किया है अब उन्हें और इन्वेस्टिकेशन नहीं करने चाहिए यह वो पाक को कहते हैं पाग कहता है कि एक केस C.I.D. के पास नहीं है, हम ही हैं जो इस केस की प्राइमरी इन्वेस्टिकेशन कर सकते हैं। पीरसन ने क्यों कहा था, कि उसने जॉंग फिल को मार डाला है, तो ये पूछने के लिए पाग उसके पास जाते हैं। पीरसन कहता है कि मुझे कोरियन नहीं आती, उस टेस्टिमोर ने में क्या लिखा था, ये मैं पढ़ नहीं पाया और मैंने साइन कर दी। C.I.D. के लोग मुझे प्रेशराइज कर रहे थे, अब उस साथ के स्टोरी पीरसन सुनाता है, जो सब एलेक्स ने कहा था, उसका सब ऑबजिट या हुआ है, इस केस में पीरसन के कपड़ों में सबसे जादा खून था, इससे एक्स्पें करने के लिए पीरसन कहता है, कि ए सब पाग को समझाता है, अब पाग भी इन सब चीज़ों को लेकर confused है, फोरेंसिक वालों के पास हो जाता है, पीरसन ने जो खा है, क्या वो सच हो सकता है, वो फोरेंसिक वालों को बोच्चता है, फोरेंसिक वाले के थे, कि नेक पर हमला हुआ था, नेक पर हमला होने से, ब पेन हो सकती है यानि कि Pearson ने जो का है यह सच हो सकता है पाक और भी investigation करकर Alex को murder के लिए चार्ज करते हैं एलेस के फादर एक रीचाद में है यह बड़े बड़े लोगों को जानते हैं एक बड़ा सा lawyer वो एलेस के लिए hire करते हैं यह lawyer पाक से करता है कि Alex ने murder नहीं किया है वो खुद चल कर सामने आया था पाक उसकी कुछे बात मानने के लिए ready नहीं है जब Alex और Pearson दोनों से फिर से questions पूछे जाते हैं तो Pearson के बाद सब questions के सही से answers है एलेस ने जो चोरी कई है इसको भी वह सही से detail में नहीं बता सकता ऐलेस को जादा कुछ याद नहीं है यह सब वंडर करते हैं पाक का एक कलिक कहता है कि अगर उन दोनों ने drugs किया होंगे तो भूल सकते हैं कि उन्होंने murder किया था दोनों की intoxication report मंगवाए जाती है और उसमें नहल आता है यानि कि इन दोनों ने कोई भी drugs नहीं किये थे तो एलेस को जादा details पता नहीं है तो यह बहुत ही species से पाक और भी शोर हो जाते हैं कि अलेक्स नहीं murder किया है अलेक्स के फादर परिशान हो थे उन्हें लगता है कि कुछ ना कुछ तो उन्हें करना चाहिए यह lawyer से कहते हैं कि हमें कुछ करना चाहिए पर lawyer कहते हैं कि अब हम वेट ही करना पड़ेगा जब court आएगा तब हम स выпускर किया जाता है तो पिश्न इसमें पास होता है और एलेक्स नहीं murder किया है जब एलेक्स के फादर पाक से मिलते हैं उन्हें रिश्वत देने के कोशिश करते हैं पर पाक मारने नहीं आ ले the next film में देखते हैं कि पेसं न के एक फ्रेंड को बाग बुला थे इस फ्रेंड ने अपनी टेश्टीमोनी में कहा था, कि पियरसन ने अडमिट किया, कि उसने इंग दिखा था, और उसकी बड़ी को उसने पुश्च गिया, पाक पुछते है, कि अपनी टेस्टीमोनी में तुमने ऐसा क्यू कहा? फ्रेंड कहता है कि मैं बहुत ही confused था मुझे पता नहीं चल रहा था कि मुझे क्या कहना चाहिए उस राज सब friends जब devil पर थे तब Alex और Pearson इन दोनों में से किसे ने कहा था कि चलो तुम्हें कुछ fun दिखाता हो यानि कि murder करने वाले थे तो ये बात किस ने कही थी ये पाक Pearson के friend से पुछते है friend confused हो जाता है और कुछ भी answer नहीं करता पाक को उसके superior office में बुलाते है वो गहते है क्या तुम sure हो कि Alex ने ही murder किया है पाक कहता है कि हाँ मुझे पता है कि Alex ही murderer है उसके superior उसे warning देते है वो कहते है कि Alex के father की पोच बहुत ही आगी तक है इसके बाद हम देखते है कि court start होता है इस court में lawyer Eric से बुछते है कि murder किस ने किया था वो कहता है कि ये Pearson ने किया है Pearson के बारे में कहता है कि वो एक January की तरह है उसे random violence करना अच्छा लगता है इस court में John Phil की mother भी है ये बहुत disturb हो जाती है और Alice को गालिया देने लगती है जज फिर इस hearing को यही खतम करवा देता है next hearing जब जलती है तो Pearson और Alex के friend को फिर से बुलवाय जाता है इसे पूचा जाता है कि जब Pearson ने knife निकाली थी तो इन knife किसके pocket में last थी यहाँ answer करता है कि Alex था जिसके pocket में knife थी पर फिर confused होकर कुछ भी नहीं बताता इनका और एक friend ने जो smoking करने के लिए स्टेर से उपर गया था जब murder हुआ तो Alex और Pearson दोनों डोल से स्टेर स तक आये थे तो पहले कौन आया था इसकी argument होती है यह friend केता है कि वहले Alex आया था Alex को lawyer केता है कि murder करने के बाद उन पहले आया था और कौन बाद में इससे कोभी फरक नहीं पड़ता पर पाक इस पर जोर देता है वह गयता है कि murder करने के बाद आदमी भागने के कोशिश करेगा तो जिसने murder किया है वह ही पहले जाएगा नेकसिन में हम देखते है कि Alex जेल में है वो उसके फादर उससे मिलने के लिए आया है Alex को fast food पसेन है तो बहुत सारा लेकर आया है फादर को बुरा लग रहा है उन्हें लगता है कि Alex को उन्हें United States में ही रखना चाहिए था कोरिया में कभी भी लाना नहीं चाहिए था वो कहते है कि सब evidence तुमारे खिलाफ है और तुमारे frame भी तुमें ज़्यादा help नहीं करे एलेस कहता है कि मुझे उन्हें दिखाना चाहिए था फादर सप्राइस्ट हो जाते है उस सोचते है कि कह क्या रहा है फादर को भी डाउट जाता है कि Alex ने शायद ये murder किया हो सकता है पर वो फादर है तो इसे ignore कर देते है नेक्स जब court चलता है तो forensic officer को बुलाया जाता है ये सब facts court को बताते हैं और last में पाक उनसे बुचता है कि अगर आपको guess करना हो कि real murderer कौन है तो कौन हो सकता है forensic expert कहते हैं कि जिसने भी murder किया था वो बहुत ही strong था John Phil से उसके height जादा थी और ये सब जीज़े Alex में Alex John Phil से उचा है और उसमें ताकट भी जादा है पाक के उपर इस case को लेखर और भी pressure बढ़ने लग जाता है जो भी situation है इससे clearly पता नहीं चल रहा कि Pearson ने murder किया था क्या Alex ने पाक अपने बच्चों के साथ water gun से खेल कर crime scene फिर से create करना चाते है पर फिर भी इन्हें कुछ भी पता नहीं चलता और एक hearing start होती है इसमें Alex के lawyer कहते है कि आपने कहा था कि Alex के height जादा है इसलिए Alex ने murder किया हो सकता है पर ऐसा नहीं है जब आदमी toilet करता है तो थोड़ा सा हो जुकता है इसी silly argument पर पाक और Alex के lawyer ये दोनों जगरते है जज इन दोनों को चेंबर्स में लिकर जाते है और कहते हैं कि वेसे ये सब नहीं होना चाहिए ये case बड़ा हो चुका है और इसे media coverage वेगरा सब कुछ मिल रहा है तो जज पर भी pressure बढ़ रहा है ये actual में murder हुआ कैसे था ये जज को फिर से देखना है सब arrange किया चाहता है इसमें Pearson, Alex, उसके lawyers और judge ये सब लोग toilet में आते हैं इस crime scene पर हुआ क्या था ये Alex और Pearson दोनों को बताने की लेखेते हैं Alex ने कहा था योँ टोइलेट में हाथ धो रहा था पर ये toilet बहुत ही छोटा है अगर Alex हाथ धो रहा था तो टोइलेट में कोई भी अंदर या बाहर नहीं जा सकता murder किस तरह से हुआ था इसके बारे में भी Alex जादर बता नहीं पाता जब Pearson से पूछा जाता है तो पूरे details में उस सब कुछ बताता है ये crime scene से exactly match भी करता है पाक इस case को लेकर disturb हो जाता है वो समझ नहीं पाता कि उसे करना क्या चाहिए वो Pearson और Alex इन दोनों को लेकर unsure है इसके बाद हम देखते हैं कि next hearing आती है इस hearing में CID के officer अपनी गवाई देते है CID के officer कहते है कि हमने Pearson को charge किया था इसके पीछे एक reason था Pearson अमेरिका में एक gang का member है Alex के attorney court को बताते हैं ये जो CID officer है एक experienced officer है court को इनकी बात माननी चाहिए इसी hearing में Pearson और Alex का और एक friend आ गया आता है ये अपनी testimony और साफ साफ देता है वो कहता है कि जिस रात murder हुआ था तब Alex के shirt पर बहुत ही खून था और हो मेरे पास आया मैंने उससे पूछा कि हुआ क्या है तो Alex ने कहा कि मैंने एक आदमी का murder कर दिया है उसे करकर बहुत मज़ा आया अब इससे साफ साफ पता चल जाता है कि Alex ही murderer है पाक judge से कहते है कि Alex 18 years का है और फिर भी एक हैवान है उसने सिर्फ मज़े के लिए John Phil को मार डाला उसे maximum penalty यानि कि death penalty होनी चाहिए judge Alex को उम्र के देते है और Pearson ने थोड़े दिनों के लिए Alex को cover किया था इस वज़े से एक दिड़ साल की उसे सजा सुना दे Alex अभी भी मानता नहीं वो कहता है कि मैंने murder नहीं किया है Alex के father हार नहीं मानते इस तरह से वो नहीं लड़ते है इस बार वो एक चीज़ को लेकर लड़ते है वो कहते हैं कि Alex में murder किया है इसके पूरे evidence नहीं है Alex में murder शायब नहीं भी किया है इस court की hearing होती है और Alex innocent है ये प्रूव कर दिया जाता है John Phil की mother भी इस hearing में थी उसके बेटे के killer को छोड़ दिया है ये देखकर वो बहुत रोती है वो फिर पाक के पास आती है पाक को बोचती है कि ये हुआ क्या अगर Alex नहीं murder नहीं किया है तो Pearson नहीं किया है ये तो प्रूव होना चाहिए था Pearson को भी सिर्व 11 साल तक सजा हुई है ये सब गलत है पाक इस पर कुछ भी आंसर नहीं कर पाते पाक अपने superior के पास जाते कहते कि इस case को face से reopen करना चाहिए वो और भी कुछ सबुद ला सकते कि Alex नहीं murder किया है पर उसके superior अब इसे मानने के लिए ready नहीं है उसके superior कहते अगर हमने face से इस से reopen किया तो face से बड़ा problem हो सकता है पाक इस चीज़ को जाने दे ये उसके superior उससे advice करते है पाक कोई अच्छा नहीं लगता पर उन्हें मानना पड़ता है अब हम देखते है कुछ time गुजर चुका है Alex free है और अमेरिका जाकर वहाँ वो पढ़ाई कर रहा है छुट्टियों में जब वो कोरिया आता है तो अपने lawyer से मिलने के लिए आता है वो lawyer का बहुत ही thankful है उसके साथ उसकी girlfriend भी है उसकी girlfriend उसे पुछती है कि तुम lawyer के पास क्यो आये थे किस travel में तुम थे एलेक्स के lawyer ज़रा दूर थे पर एलेक्स इस question को क्या answer करता है यो सुनना जाते थे एलेक्स अपनी girlfriend को कहता है कि एक चीज मैंने मजाग मजाग में की थी उसी को लेकर help मुझे इन lawyer में की थी lawyer को बता है कि एलेक्स ने murder किया है पर lawyer इस चीज को ignore कर देते है पाक को अभी भी लगता है कि जो हुआ वो बहुत ही बुरा हुआ पर फिर भी एक चीज की उन्हें खुशी है कि Pearson ने murder नहीं किया था और उसको उन्हें बचाया है Pearson भी उन्हें thank you कहने के लिए आता है तो Pearson जा रहा होता है कि जब मैं जेल में था तब वहाँ मैंने एक Korean सिखी थी Last May movie हमें ज़रा confuse कर दिया हमें 99% तो पता है कि Alex नहीं murder किया था पर Pearson भी इसमें उतना ही सामिल हो सकता है जितना Alex उसमें था ये दोनों एक दूसरी पर ही पुरा इल्जाम लगा रहे थे Movie के Last में जिस होटें में murder हुआ था उस होटें में पाक पोश्ट है वहाँ का डॉयरेट हमेशा के लिए बन कर दिया गया है इस डोर के वीचे हमें फिर से John Phil की body दिखाई जाती है ये represent करता है कि इस case को पुरी तरह से दबा दिया गया है Movie के Last में हमें बताया जाता है कि Alex और Pearson ये दोनों अभी भी फ्री है इसी तरह से ये Movie इंड हो जाती है फिर से मिलेंगे और इनी Movie के साथ तब तके रिए